अमावस्या के दिन आपको लगता है तो एक पीपल का पत्ता ले लो उसके उपर एक कपूर का तुकड़ा ले लो सारे घर में घुमा कर उसको धरवाजे के बीच मज़े में जला कर रख दीजिए थोड़ी सी दरवाजे के बीच से 25 मिनट के अंदर स्वयम गुरु बाबा करत जला तो उसको अशमीक यग्यक का पुन प्राप्त हो योसमीक यग्यक के पन्यक को पाने के लिए कपूर-शुदा आज भी सो भden आज है कि आज भी है कोई ना कोई बिमार बढ़ रहा है कुछ ना कुछ तकलीफ है लग रही है तो एक पीपल का पत्ता ले लो उसके उपरे कपूर का तुकड़ा ले लो सारे घर में घुमाकर उसको दर्वाजे के बीच मज़्े में जला कर रख दीजिए थोड़ी सी दर्शी लाज़ी बीस से प बस एक बार रोज नहीं जरुवत है प्रती दिन जरुवत ही नहीं है महिने में एक बार अगर हमावस्या के दिन भी आपने चंदन के थोड़ा सा चंदन अगर मेरे देव अदिदेव महादेव को साथ इस्थान पर समर्पित किया है अशुक यहाँ पर बढ़न कर रही है मे प्रिय होता है और चंदन ही यह कैसा होता है जो पित्रों को भी प्रिय होता है जिसका इस पर शमात्र लगने से पूरवजों का कल्यान हो जाता है वो चंदन का साथ इस्थान शिवलिंग के बताए है जहाँ पर भूल से भी अगर कोई चंदन की उंगलियां लगा देता है साथ इस्थान एसे हैं जहाँ चंदन की मात्र उंगलियां लगा देने से ही शिव पित्र लोक के पित्रों को मुक्ति प्रदान करके बेकुंथ लोग का निवास देए साथ इस्थान और वो साथ इस्थान जो चंदन के बताएगा है पहला भगवान देव अधिदेव महादेव के शिबलिंग पर चंदन का लेपन समझ लेना जरा बहुत अच्छे से आपको लगता है सपन में कोई मुर्दे दिख रहे हैं या कोई जल रहा है या कोई मर रहा है या कोई चला गया है ऐसा भगवान लगता है बच्चों को मानी भेजूंगी ऐसा हो जाएगा पती को मानी भेजूंगी ऐसा हो जाएगा कोई हमारे कंद कोई गलत तो नहीं कर रहा है आपको लगता है साथ इस्थान चंदन के बताएं माराज पहला शिबलिंग दूसरा जहां गणेश जी का इस्थान है मालूमें ना सबको जम के बोलो जरा मालूमें ना सबको जहां गणेश जी का इस्थान है वहां अलक से गणेश जी बेठें व लेक्त में कार्तिके बीच में अशोक सुन्दरी तो पहला चंदन बावा के शिविलिंग पर दूसरा गणेश जी पर चंदन की उंगली तीसरा शडानंद कार्तिके पर चंदन की उंगली चौथा अशोक सुन्दरी पर चंदन की उंगली पाच्वा जलाधारी पर चंदन की उ अचानदी के मस्दक के उपर जो दूसींग लगे रहेते हैं उस पर चंदन की उंगली ये कब लगाई जाती है या तो अमावस्या के दिन इद आपको लगता है प्रती दिन जरूत ही नहीं महिने में एक बार अगर हमावस्त्या के दिन भी आपने चंदन के थोड़ा सा चंदन अगर मेरे देव अधिदेव महादेव को साथ इस्थान पर समर्पित किया है अशुक यहाँ पर बढ़न कर रही है मेना धन्या और कला की कथा कर रही है तीनों ने सनकाद रिश्यों से माँगा चंदन भगरान को अति प्रिय होता है ऑर चंदन ये कैसा होता है जो पित्रों को भी प्रिय होता है जिसका इस पर्शमातर लगने से पूर्वजों का कल्यान हो जाता है वो चन्द रहता है आपके घर में पित्रदोश है आपको ऐसा महसूस होता है आपको लगता है तो किसी भी नौरात्री के पहले जो मवस्या पड़ती है अपन अमवस्या पड़ी आप अंदाजा लगाई तो जिस दिन अमवस्या रहे उस दिन चावल की कटोरी में एक कपूर का तुकड़ा रख दीजिए चोटा सा और कपूर का तुकड़ा रख कर उस कपूर को दरवाजे के बाहर कटोरी में ही चावल रखी हुई कटोरी में ही उसको पित्रों का इसमन करकर जला दीजिए और जलाने के बाद उस चावल को कहीं भी किसी भी ब्रक्ष की चाओं में पक्षियों के लिए डाल दीजी शुमाहपुरान की कथा करती है अगर मान लो पित्र आपको कश्ट दे रहे हैं पित्र आपको तकलीप दे रहे हैं कोई काम नहीं होने दे रहे हैं या कहीं आपको इसा लगता है पित्रों का दोष है तो वो पित्र दोष देवी अब ये जो आप करेंगे ये कप कर रहा है अमअवस्या के दिन आप उसको रख रहा है अमअवस्या के दिन उसको रख कर रात बर आपने रखा कपूर के साथ में सुभा एकम पढ़ गई नवरात्र लग गई उसी दिन उसको जलाकर आपने पटग दिया अर्थात उससे देवी और पित्र इन दोनों का अशिरवाद जो प्राप्त होता है तो घर में से पित्रदोष समाप्त होकर लच्मी की वृद्भी प्रादम्ब हो जाती है तारे में सिद्धता आजाती है कि मानलो अगर पित्रदोष है तो करो नहीं है बड़े अलमास्ती से दो तो यह पित्रदोष का इसमर्ण तो यह सास्त्र कर रहे कि पित्रों का जो लोग होता है पित्र जो लोग होता उस पित्र लोग में चोसट योगनिया प्रवेश नहीं कर शिम महापुरान कर रही है शंक आपको ऐसा महसूस होता है, मवस्या पढ़ती है, चावल की कटोरी में एक कपूर का तुकड़ा रख दीजिए, चोटा सा, और कपूर का तुकड़ा रख कर उस कपूर को दरवाजे के बाहर, कटोरी में ही चावल रखी हुई कटोरी में ही उसको पित्रों का इसमन करकर जला और जलाने के बाद उस चावल को कहीं भी किसी भी व्रक्ष की चाओं में पक्चियों के लिए डाल दीजिए, श्युमाहपुरान की कथा कहती है, अगर मान लो, पित्र आपको कष्ट दे रहे हैं, पित्र आपको तकलीब दे रहे हैं, कोई काम नहीं होने दे रहे हैं, या क अमावस्या के दिन उसको रखकर, रात भर आपने रखा कपूर के साथ में, सुभा एकम पड़क गई, उसी दिन उसको जला कर आपने पटग दिया, अर्थात उससे देवी और पित्र इन दोनों का आशिरवात जो प्राप्त होता है, तो घर में से पित्रदोष समाप्त होक अगर लच्मी की वृद्धी प्रादम हो जाते हैं, अमावस्या के दिन प्रदोष काल में, प्रदोष के समय पर, प्रदोष काल में शाम के समय पर जाकर, किसी भी नदी, तलाब, बावडी, कुवा, कहीं ना कहीं जो आपके पास में हो, वहाँ पर एक घी का दिया, बत्ती या बावडी कुवा, नहीं है, तो पीपल का अब्रक्ष हो, या बेलपत्री का अब्रक्ष हो, या बट अब्रक्ष हो, उसके नीचे लगा दो प्रदोष काल में, और अमावस्या के दिन, लगाएं, जरूर, क्यों? क्योंकि अमावस्या, 16 दिन तक पित्र, मृत्यू लोग करकर पित्र अपने लोग को चले जाते हैं प्रदोशकाल के समय पर इसलिए प्रदोशकाल में जलाशय के पास में बाओरी कुआ नदी तलाब के किनारे पर दिया लगाया जाता है दक्षिन की और मुख करकर बत्ती का तो पित्र आशिरवाद देते हुए जाते हैं कि फलो कि और बाती का मुख करकर साथ स्थान ऐसे हैं जहां चंदन की मात्र उंगलियां लगा देने से ही शिव पित्र लोग के पित्रों को मुक्ति प्रदान करके बेकुंत लोग का निवास साथ स्थान और वह साथ स्थान जो चंदन के बताएगा है पहला भगवान देव कि शिवलिंग पर चंदन का लेपन कमज लेना जरा बहुत अच्छे से आपको लगता है स्वप्न में कोई मुर्दे दिख रहे हैं या कोई जल रहा है या कोई मर रहा है या कोई चला गया है ऐसा भय लगता है बच्चों को मानी भेजूंगी ऐसा हो जाएगा जिनके आप इत्र दोश होता है कालसरब दोश होता है वास्तु दोश होता है उनको ज्यादा कुछ नहीं करना होना महाराच एक बेल का फल लीजिए उसके अंदर का जो गुर्दा होता है अंदर का जो भाग होता है उसको निकाल लीजिए और उस बेल के फल में आटा सेब कर उसमें शक उसको अपने घर में गुमाने के बाद में जिसको कालसर्फ दोष बताया है पित्र दोष बताया है या वास्तु दोष का इसमन बताया है घर में सब्दूर गुमाकर अपने परिवार का हाथ का इसफर्श कराकर पीपल के पेड़ के नीचे दखड़ा कोरकर उस बेल पत्र के उस फल को दाबती महाराच केवल एक हमावस्या करना रहता है पित्रों के दोश्ट से मुक्ती मिलती है और हमारे घर के कारे सफल होना प्रारंग हो जाए पती को महानी भेजूंगी ऐसा हो जाएगा कोई हमारे कंद कोई गलत तो नहीं कर रहा है आपको लगता है साथ इस्था छंदन के बताएं बाबा के श्युविलिंग पर दूसरा गणेश जी पर चंदन की उंगली तीसरा शडानन्त कार्ति के पर चंदन की उंगली चौथा अशोक सुंदरी पर चंदन की उंगली पाँच्वा जला धारी पर चंदन की उंगली जटा जो शिवलिंग का जल बेह रहा है इसके ठीक विप्रीत क्यों चंदन की उंगली और सात्वा चंदन नंदी के मस्तक के ऊपर जो दोस्तींग लगे रहते हैं उस पर चंदन की उंगली यह कब लगाई जाती है या तो अमवस्या के दिन आपको लगता है कि हमारे पूर्वजों का उद्धार नहीं हुआ हमारे पूर्वजों का खल्यांड नहीं हुआ कई अधोगती में कोई चला गया है उसका बस एक बार रोज नहीं जरुवत है पत्र टोश अब हो जाया है तो समयन पेट ना पर के बच लेए गरता का अगर ना करें सम्मान ना करें तेज आवाज में बात करें समय लो पित्र दोशुष पित्र दोशुष मालू पड़े पुर इतने से भी अगर आपनी समझ सके परिवार कर तोई इक वेकति जब जब चोजं कर में वेकर तुप उसकी थाली में बाला आए बहले वहटल में खाए उब्लतर वह खान खार है और आच तंद्रा दिन में चानर इंडिन दीन में दो शैजि में आपज साली के भोजन में अगर बाल निकल रहा है शिसल निस हैं समध्य लिणा कि पित्र आपसे कुछ मांग रहे हैं पित्रria कर चाहते हैं है महाराज एक बेल का फल लीजिये क्या लेना आपका अ मेलका फल पत्री जो फल होता है उसको लेट लो उसकें अंदर का जो गुर्दा होता है अंदर का ज़ो भाग होता है उसको निकाल लीजिए और उस बेल के फल में आटा सेख कर उसमें शक्कर मिलाकर उसको के अंदर भर लीजिए अमावस्या के दिन सुबहा 10 बजे से पहले उस बेल फल में जिसमें तुमने पंजेरी भरी है आटा सेख कर भराए सक्कर के साथ में उसको अपने घर में घुमाने के बाद में जिस जिसको फालसर्फ दोष बताया है पित्र दोष बताया है या वास्तु दोष का इसमन बताया है घर में सब्दुर घुमाकर अपने परिवार का हाथ का इसपर्श कराकर पीपल के पेड़ के नीचे दखड़ा कोरकर उस बेल पत प्राप्त होने लगते हैं हम तो कई बार करते हैं महाराजी अगर ऐसा लगे किसी ओशदी को आप ले रहे हैं मालूम पढ़े कि ओशदी आपको लग नहीं रही है शियु महापुराण की बथा करें आपने ओशदी बहुत दिनों से ले रहे हैं कोई दवाई मानलो आप किसी घञते लगन करहें औरसे ओशदी लगी नहीं रही है वह शरीर लगी नहीं पार यह तोonter 15 गिन पर बतां उतन की इतन ही घट्रिना है अथि उतनी अपना अपना भची लीबर बही खिटौनय 9 ky कुछ बही बही है कि उत्रे की उत्रे कि उत्रे कि उचा नीचा चल रहा है पर लेवल में नहीं आ रहा है शुगर भी लेवल में नहीं आ रहा है तो प्रयास करा तरो मारा बेल पत्री के फलका जो गुर्दा है अंदर का जो भाग है फलका उसको पानी में गला लीजिए और प पहले के फल का गुछदा सा गला हुआ पानी शीव जी को ले जाकर समर्पित कर दीजिए, महाराज़ी उस पानी में से थोड़ा सा एक चमच पानी शीव जीपे चड़ा हुआ लेकर जाईए, उस पानी को जो बिमार रेक्ती है उसको ओशदी देने से पहले मात्र आधी चम्मच से भी आधा चम्मच उसको दे दीजिए भगवान संकर का शुरी शिवाय नमस्तुभ्यम का जाब करकर उस पानी को देने के बाद अगर आप ओशदी देंगे तो ये पका है कि ओशदी अपना कारे करना प्रागम कर देगी और वो सुस्त होना प्रागम होगा वो सुस्त हो